Hello everyone, B-Lingua English Classes में आपका स्वागत करता हूं। मेरा नाम है राजा सिंह। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो noun एंड द नंबर का फोर्थ पार्ट है, जिसको लेकर आया हूं। और आप लोग देखिए, इसमें बहुत सारे डाउट्स हमने क्लियर कर दिए हैं, बहुत सारी चीज़ें करा दी हैं, क्योंकि इसकी मैंने फोर थ्री वीडियोस ऑलरेडी दे रखी हैं। ये फोर्थ पार्ट है जिसको आप कंप्लीटली करेंगे। और मैं बताता हूं कि अगर आपको ये फोर्थ पार्ट्स पूरे कर लिए तो noun एंड द नंबर्स की कोई भी आपको क्वेरी नहीं रहेगी, सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो देर न करते हुए चलिए शुरू करते हैं। देखिए, मैंने आप लोगों को यहाँ पर दिया हुआ है noun एंड द नंबर के पार्ट्स दे रखे हैं, ए बी एंड सी। तो पहले पार्ट में देखिए, कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो लगते सिंगुलर हैं लेकिन होते प्लूरल हैं। कुछ noun ऐसे होते हैं जो लगते सिंगुलर हैं लेकिन होते प्लूरल हैं। इनको कभी भी हम प्लूरल में एस लगाकर नहीं बनाते। ये प्लूरल होते हैं लेकिन इनमें एस नहीं लगता कभी। तो क्लियर है, चलो देखते हैं। सबसे पहला देखिए, कैटल है। कैटल है, ये मवेशी होता है, गाय और भैंस के झुंड को हम कैटल बोलते हैं। पीपल है, पोल्ट्री है। पोल्ट्री का मतलब होता है जहां मुर्गी और बतख का फार्म होता है उसे पोल्ट्री कहते हैं। एंड कावलरी है। कावलरी क्या होता है? एक ऐसी सेना जो घोड़ों पर चढ़कर लड़ाई करती है। एक ऐसी सेना जो घोड़ों पर चढ़कर लड़ाई करती है, कावलरी होता है। इन्फेंट्री होता है। इन्फेंट्री भी एक ऐसी सेना होती है जो घोड़ों पर नहीं पैदल चलकर लड़ाई करती है। तो ये दोनों मिलते जुलते वर्ड हैं। कैवलरी होता है घोड़ों पर चढ़कर लड़ाई करना और इन्फेंट्री होता है पैदल, जो सेना पैदल चलकर लड़ाई करती है उसे इन्फेंट्री बोलते हैं। पुलिस है, ये भी एक प्लूरल है, पुलिसेस कभी नहीं बनाया जाएगा। पीजेंट्री है, पीजेंट्री बोलते हैं किसानों को, जो किसान होते हैं उनको पीजेंट्री बोलते हैं। वर्मिन है, कीड़े मकोड़े। जेंट्री है, जेंट्री वो लोग होते हैं जो एक वर्ग के बहुत हाई प्रोफाइल के लोग होते हैं, मतलब बहुत अच्छे जेंटल लोग होते हैं, तो इसलिए जेंट्री बोला जाता है। जेंट्री जेंटल से ही लिया गया है। तो यहाँ पर जेंट्री जो पढ़े लिखे होते हैं, जेंटल लोग होते हैं, उनके वर्ग को हम जेंट्री कहते हैं। एंड नोबिलिटी है, नोबिलिटी का मतलब होता है बहुत हाई प्रोफाइल के लोग होते हैं। हाई प्रोफाइल के लोग, जैसे मान लीजिए अगर कोई एक इंसान है वो अपने साथ लगाता है ठाकुर महावीर प्रताप सिंह, तो इस तरीके से एक नामी ग्रामी जो लोग होते हैं उनको नोबिलिटी कहते हैं। तो क्लियर है? तो ये मैंने सारे बता दिए। ये वो नाउन्स होते हैं जो कभी भी प्लूरल नहीं बनेंगे, होते प्लूरल हैं, कभी प्लूरल बनेंगे नहीं, अपने साथ एस और ई एस नहीं लेंगे। क्लियर हुआ? तो मैंने आपको बता दिया। देखिए बी पार्ट है, बी पार्ट में न्यूमरल नाउन्स होते हैं। न्यूमरल नाउन्स कौन कौन से होते हैं? जैसे डजन है, स्कोर है। डजन का मतलब होता है दर्जन और स्कोर का मतलब होता है अंक।
डजन का मतलब होता है दर्जन और स्कोर का मतलब होता है अंक। हंड्रेड है, थाउजेंड है, मिलियन है, मिलियन का मतलब होता है दस लाख। बिलियन है, बिलियन का मतलब होता है एक अरब। ट्रिलियन है, ट्रिलियन का मतलब होता है खरब। तो बात समझ में आ गई? तो ये पार्ट हो गया। अब इन पर क्वेश्चन किस किस तरीके से बनेंगे मैं एग्जांपल्स के थ्रू समझाऊंगा, फिलहाल आप ये समझिए। नेक्स्ट सी पार्ट आता है। सी पार्ट में मैं आपको बताना चाहूंगा कि कुछ नाउन्स ऐसे होते हैं जो सिंगुलर और प्लूरल में डिफरेंट बनते हैं। सिंगुलर और प्लूरल में डिफरेंट बनते हैं। जरा देखिए एक नजर में, प्लूरल देखते हैं। एजेंडा, मैं इनके हिंदी मीनिंग लिखूंगा, आप देखिए। एजेंडा का मतलब होता है कार्यक्रम, कार्यक्रम। अब एजेंडा का जो ये प्लूरल है, एजेंडा का सिंगुलर हो जाता है एजेंडम। रेटा, रेटा का मतलब होता है शुद्धि पत्र, शुद्धि पत्र। ये प्लूरल है, इसका सिंगुलर होता है रेटम। एल्मनी, एल्मनी का मतलब होता है ऐसे छात्र जो पहले के होते हैं, पूर्व छात्र जिसे बोलते हैं, उसे एल्मनी कहते हैं। ये प्लूरल है और एल्मनस इसका सिंगुलर है। तो मैं लिख देता हूं पूर्व छात्र। एक्सेस, एक्सेस का मतलब होता है धुरी, इसका सिंगुलर होता है एक्सिस। एक्सेस धुरी प्लूरल है, एक्सिस इसका सिंगुलर है। ऐसे ही बैंडिटी, बैंडिटी का मतलब होता है लुटेरे, डाकू, और इसका सिंगुलर होगा बैंडिट। इसका सिंगुलर क्या होगा? बैंडिट। इसका सिंगुलर बैंडिट बन जाएगा। यहां पर मैं लिख देता हूं डाकू, लुटेरे, लुटेरे हो जाएगा, और इसका जो सिंगुलर होगा वो होगा बैंडिट। क्या होगा? बैंडिट होगा। अब आता है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया का मतलब होता है कीड़े मकोड़े। बैक्टीरिया का मतलब होता है कीड़े मकोड़े, कीटाणु जिसे कहते हैं हम लोग, कीटाणु, कीटाणु। अब यहां पर कीटाणु बैक्टीरिया का ये प्लूरल है और इसका सिंगुलर वर्ड है बैक्टीरियम। बैक्टीरिया का सिंगुलर वर्ड है बैक्टीरियम। ऐसे ही क्राइटेरिया, क्राइटेरियम, क्राइटेरियन, दोबारा समझ लीजिए, क्राइटेरिया, क्राइटेरियन, क्राइटेरियम नहीं होता है, क्राइटेरियन होता है। तो क्राइटेरिया का मतलब क्या होता है?
मापदंड, मापदंड, इसका सिंगुलर है क्राइटेरियन। ऐसे ही एक होता है डेटा, डेटा का मतलब होता है आंकड़े, इसका सिंगुलर होता है डेटम। डेटा प्लूरल है, इसका सिंगुलर होता है डेटम, इसका मतलब होता है आंकड़े, आंकड़े। चलिए आते हैं इस पर मेमोरेंडा, मेमोरेंडम, मेमोरेंडा प्लूरल है और मेमोरेंडम सिंगुलर है। मेमोरेंडम का मतलब होता है स्मृति पत्र, स्मृति पत्र। फिनोमिना, ये बहुत अच्छा वर्ड है जो बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। फिनोमिना, फिनोमिना का मतलब होता है घटना, और फिनोमिनम इसका सिंगुलर है। मीडिया बहुत फेमस वर्ड है और इसका सिंगुलर होता है मीडियम, जिसे बोलते हैं माध्यम, माध्यम। रेडी, इसका सिंगुलर होता है रेडियस, रेडी होता है त्रिज्या, इसका सिंगुलर है रेडियस। आगे देखिए कॉरिजेंडा, और इसका सिंगुलर होता है कॉरिजेंडम। कॉरिजेंडा प्लूरल है, उसका सिंगुलर है कॉरिजेंडम। इसका मतलब होता है संशोधन, संशोधन। मैक्सिमा प्लूरल है, मैक्सिमम सिंगुलर है। दोबारा समझिए, मैक्सिमा प्लूरल है, मैक्सिमम सिंगुलर है। अधिकतम, इसका हिंदी मीनिंग होता है अधिकतम। एंड लास्ट है मिनिमा, प्लूरल है, इसका सिंगुलर होता है मिनिमम। मिनिमा प्लूरल है, इसका सिंगुलर है मिनिमम। इसका मतलब होता है न्यूनतम, न्यूनतम। तो दोस्तों मैंने आप लोगों को ये सारी चीजें बता दी जो मुझे हिंदी लिखने की जरूरत थी, मैंने वहां पर आपको हिंदी में अर्थ बताया है और आपको पूरी तरह से इसका मतलब बता दिया है। ये वो वाले noun हैं जो हमेशा प्लूरल में ऐसे होंगे और सिंगुलर में इस तरीके के होंगे। तो मैंने आप लोगों को इनको समझा दिया। एक बार और थोड़ी सी नजर में देख लीजिए, यहां पर वो noun बताए थे मैंने ए पार्ट में जो हमेशा प्लूरल होते हैं, और प्लूरल, लेकिन लगते सिंगुलर हैं। लेकिन अगर प्लूरल इनको बनाया जाए और उनमें एस और एस लगाए तो गलत हो जाएगा। ये प्लूरल ही होते हैं लेकिन लगते सिंगुलर हैं। यहां पर न्यूमेरल नाउन्स बताए थे मैंने, डजन दर्जन, स्कोर अंक, हंड्रेड सौ सैकड़ा, थाउजेंड हजार, मिलियन दस लाख, बिलियन एक अरब और ट्रिलियन खरब। तो मैंने आप लोगों को ये सब समझा दिया। तो आगे चलते हैं आप लोग ऐसे कैसे हम इसे सॉल्व करेंगे। अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल जिससे आप लोगों को समझ में आएगा। तो चलिए हम लोग एग्जाम्पल्स की तरफ चलते हैं। पहला सेंटेंस दिया हुआ है आपके सामने, can't you see the cattle is grazing in the field so you can not play there. यहां पर देखिए, can't you see the cattle is grazing, तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा है जानवर पशु चल रहे हैं कहां पर, फील्ड में, so you can not play here, इसलिए तुम यहां पर खेल नहीं सकते। तो यहां पर बच्चों जरा देखो, ये जो कैटल है ये मैंने आपको बताया था कि ये ऑलवेज होता है प्लूरल, लेकिन आपको लगेगा सिंगुलर। तो जब ये प्लूरल होगा तो इसके साथ वर्ब भी हमेशा प्लूरल आएगी। पीपल है, पुलिस है, कैटल है, है ना, पिजेंट्री है, कावलरी है, इन्फेंट्री है, अब ये मैंने आपको बताया था। तो ऐसे शब्द जो हमेशा क्या होते हैं प्लूरल, और वर्ब भी लेते हैं प्लूरल, इनके साथ सिंगुलर वर्ब नहीं आएगी, हमेशा प्लूरल वर्ब आएगी। तो यहां पर इज नहीं आएगा, यहां आएगा आर। दूसरा सेंटेंस देखिए, science has proved that even vermin carries disease. अब देखिए यहां पर देखिए, science has proved that even vermin, vermin का मतलब होता है, आप जानते होंगे वर्मिन का मतलब क्या होता है, कीड़े मकोड़े। क्या होता है, कीड़े मकोड़े। तो यहां पर वर्मिन एक क्या है मेरा, प्लूरल noun है। क्या है, प्लूरल noun है। आपको लगेगा यहां पर ये सिंगुलर है, लेकिन नहीं, ये प्लूरल है। तो प्लूरल के साथ ये यहां पर सिंगुलर वर्ब क्या कर रही है, ये नहीं आएगी, क्या आएगा, कैरी। क्या आएगा, कैरी। क्लियर है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, the poultries of the farm have been infected with the serious disease. अब आपको मैंने बताया था पोल्ट्री क्या होता है, बतख या मुर्गी का जो फार्म होता है उसको पोल्ट्री बोला जाता है। तो पोल्ट्रीज ऐसे कभी नहीं लिखा जाता क्योंकि ये प्लूरल ऐसे नहीं बनता है। तो यहां पर पोल्ट्री मैंने अभी बताया था, तो ये गलत है यहां पर। तो पोल्ट्री कैसे लिखा जाएगा, P O U L T R Y, poultry. अब है ये प्लूरल, ऐसे प्लूरल नहीं बनता है, ये है इसका प्लूरल। तो the poultry of the farm have been infected with the serious disease. अगर यहां पर ये पोल्ट्री आता और यहां पर ये सिंगुलर वर्ब दे रखी होती, हैज दे रखा होता तो गलत हो जाता, क्योंकि ये प्लूरल noun है और हमेशा अपने साथ प्लूरल वर्ब लेता है। बात क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। यहां पे देखिए, many peoples have given up their gas subsidy for the poor. बहुत सारे लोग क्या है, अपनी सब्सिडी को किसको देते हैं? गरीब लोगों को। किसको देते हैं? गरीब लोगों को। अब देखिए यहां पर मैनी पीपल्स है, तो मैं आपको बता देता हूं पीपल दो कैटेगरी में यूज किया जाता है। अगर मैं पीपल की बात करूं तो यहां पर यह हो जाते हैं लोग। अगर मैं पीपल्स की बात करूं तो यहां पर बन जाता है राष्ट्र, नेशन। इतना अंतर होता है। तो यहां पर नेशन की तो बात कोई की नहीं जा रही, तो यहां पर किया जा रहा है मैनी पीपल, तो ये एस नहीं आएगा, अब ये प्लूरल है इसलिए यहां पर वर्ब भी प्लूरल आएगी। तो many people have given up their gas subsidy for the poor. अब सही है, ये बात क्लियर है। चलिए अब यहां पे आते हैं, the gentry of our colony was invited to the to attend meeting. अब यहां पे क्या दे रखा है देखिए, जेंट्री। जेंट्री का मतलब क्या होता है? ऐसे लोग जो एक जेंटल होते हैं अपने सोसाइटी में, अपनी कॉलोनी में, अपने एरिया में बहुत सज्जन लोग होते हैं, उनको बोलते हैं जेंट्री। क्या बोलते हैं? जेंट्री। तो यहां पर ये प्लूरल होता है और वर्ब भी हमेशा अपने के बाद क्या लेगा? प्लूरल भी लेगा। The gentry of our colony. देखिए बच्चों आप एक बात याद रखना, ये वॉज आया है, क्या आया है? वॉज। तो वॉज इसके लिए नहीं आया, इस कॉलोनी के लिए नहीं है। आप लोग सोच रहे होंगे कि वॉज कॉलोनी के लिए आया है। अगर आपसे मैं पूछूं कि यहां पर सब्जेक्ट क्या है, तो देखिए मैं आपको बता दूं ये पूरा ही सब्जेक्ट है, ये पूरा ही सब्जेक्ट है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें मेन सब्जेक्ट क्या है, तो आप देखिए ये मेरा ऑफ प्रेपोजिशन है और ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, तो इसमें मेन सब्जेक्ट तो ये रहा नहीं, तो मेन सब्जेक्ट क्या बन गया? जेंट्री। जेंट्री एक मेन सब्जेक्ट बना, तो जेंट्री प्लूरल होता है इसलिए वर्ब भी प्लूरल लेगा। तो यहां पर जेंट्री के साथ वॉज ना आकर वर आएगा, जेंट्री के साथ वॉज ना आकर वर आएगा। बात क्लियर है? चलिए तो सेंटेंस कैसे बना? The gentry of our colony were invited to attend the meeting. Next देखिए, द ओल्ड एलुमनस। एलुमनस क्या बताया था? एलुमनस क्या बताया था मैंने आपको?
ऐसे विद्यार्थी जो पहले होते, मान लीजिए आप लोग किसी कॉलेज में या स्कूल में पढ़ रहे हैं और उस स्कूल को छोड़ दीजिए, तो आप उस कॉलेज या स्कूल के या यूनिवर्सिटी के पूर्व छात्र बन गए, तो इसको क्या बोलेंगे? एल्यूमिनस। अब ये जो है, जो ये है, ये सिंगुलर है। क्या है? ये सिंगुलर है। तो यहां पर क्या है, ये एल्यूमिनस ना आकर क्या आएगा? एल्यूमिनी। क्या आएगा? एल्यूमिनी। ये प्लूरल आएगा, यहां पर सिंगुलर नहीं आएगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र होते हैं, एक छात्र थोड़ी होता है। तो यहां पर the old alumni of the college meet every month. अब मेरे बच्चों अगर यहां पे एल्यूमिनस लिखा हुआ है तो यहां पर क्या होना चाहिए था? यहां पर मीट्स होता तो यहां पर एल्यूमिनस ठीक था, लेकिन यहां पर वर्ब की प्लूरल फॉर्म दे रखी है। कौन सी फॉर्म दे रखी है? प्लूरल फॉर्म दे रखी है। तो यहां पर प्लूरल फॉर्म आएगी किसके लिए? जब कोई सब्जेक्ट प्लूरल होगा तभी तो वर्ब प्लूरल लेगा। अगर ये एल्यूमिनस है, एल्यूमिनस एक सिंगुलर है, वर्ब सिंगुलर लेता। अगर एल्यूमिनस के यहां पर वर्ब होती मीट्स, क्या होती? मीट्स, तो ये सेंटेंस ठीक था। लेकिन यहां पर मीट प्लूरल है, सिंगुलर नहीं है, तो इसलिए यहां पर आपको प्लूरल बनाना पड़ेगा इसको, तो एल्यूमिनी बन जाएगा पूर्व छात्र। पूर्व छात्र क्या करते थे? द ओल्ड पूर्व छात्र जो थे of the college meet every month, हर महीने मिलने आते थे। तो यहां पर इसलिए ये मीट ही रहेगा। अब सही है सेंटेंस, बात क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। There are many useful bacterium bacterias. अब यहां पर बैक्टीरियम्स दे रखा है, क्या दे रखा है? बैक्टीरियम्स इन वाटर। बहुत सारे यूजफुल बैक्टीरिया होते हैं, कीटाणु होते हैं, किसमें? पानी में। अब बच्चों यहां पर देखिए, मैंने आपको बताया था एक होता है बैक्टीरिया, ये प्लूरल है, और एक होता है बैक्टीरियम, ये ये प्लूरल है और ये सिंगुलर है। अब यहां पर देखिए इसमें क्या किया है, बैक्टीरियम्स कर दिया है, और बैक्टीरियम्स कोई शब्द नहीं है, बैक्टीरियम्स कोई वर्ड नहीं है। या तो होना चाहिए था बैक्टीरिया या होना चाहिए था बैक्टीरियम, बैक्टीरियम्स कुछ नहीं होता। तो इसलिए यहां पर क्या गलती है? ये गलती है। बात क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। The customer handed over a hundred rupees note to the shopkeeper. तो क्या किया है कस्टमर ने, पैसे किसको दिए? शॉपकीपर को। और कितने रुपए दिए? अ हंड्रेड रुपीज नोट।
अब बात समझ लीजिए कि देखिए मेरे बच्चों, यहां पर जो नोट है ये एक noun है और इस नोट के लिए आर्टिकल आ आया है, ए आर्टिकल इस नोट के लिए आया है। और आपको मैं बता दूं कि noun से पहले, noun से पहले हमेशा एडजेक्टिव होता है। क्या होता है? एडजेक्टिव। ये रुपी noun भी है और एडजेक्टिव भी है। यहां पर ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, ना कि noun का काम कर रहा है। तो इसलिए, और एडजेक्टिव कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं होता, कभी हैंडसम्स नहीं होता, कभी स्मार्ट्स नहीं होता, कभी डार्क्स नहीं होता, कभी वीक्स नहीं होता, है ना, कभी इंटेलिजेंट्स नहीं होता, कभी ब्यूटीफुल्स नहीं होता। तो जितने भी एडजेक्टिव की काम करेंगे या एडजेक्टिव बनेंगे या खुद एडजेक्टिव होंगे, वो कभी प्लूरल फॉर्म में नहीं आएंगे। तो यहां पर क्या गलती है, ये noun है, noun से पहले ही क्या बना, एडजेक्टिव बना, और ये भी एक एडजेक्टिव है जो न्यूमेरल एडजेक्टिव है। तो यहां पर एडजेक्टिव सिंगुलर फॉर्म में आता है हमेशा, प्लूरल फॉर्म में नहीं आता है। तो अ हंड्रेड रुपी नोट, बात क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर्टी किलोमीटर्स, यहां तक तो ठीक है, forty kilometres are a long distance. मेरे बच्चों यहां पर एक चीज देखिए, अगर मैं आपसे कहूं फोर्टी किलोमीटर्स, ठीक है, लेकिन उसमें क्या दिखाया है, एक सीधी सी एक डिस्टेंस को दिखाया है, किसी एक डिस्टेंस को दिखाया है। तो यहां पर फोर्टी किलोमीटर्स आ लॉन्ग डिस्टेंस, जो फोर्टी किलोमीटर्स की जो दूरी है बहुत एक दूरी बड़ी है, वो लॉन्ग डिस्टेंस है। तो यहां पर ये सिंगुलर रेफर कर रहा है, यहां पर प्लूरल नहीं करेगा, इसलिए यहां पर इज आएगा। अब मैं आपको ऐसे समझाता हूं, देखिए अगर मैं तुमसे यह कहूं कि मान लीजिए thirty people is the name of my shop, है ना, thirty people is the name of my shop. तो यहां पर थर्टी पीपल जो है, मैंने अपनी शॉप का नाम रखा हुआ है, मैंने अपनी शॉप का नाम रखा हुआ है। जैसे मैं कहता हूं three children is the name of my book, तो यहां पर इज इसलिए आएगा क्योंकि एक पर्टिकुलर बुक का नाम है। तो ऐसे ही ये किसी एक पर्टिकुलर चीज को दिखाता है। जो लॉन्ग डिस्टेंस है ना, वो वो फोर्टी किलोमीटर की एक लॉन्ग डिस्टेंस है। बात क्लियर है? तो यहां पर आपको याद रखना है, किसी भी चीज का नाम होता है या कोई चीज एक अमाउंट दिखाया जाता है। जैसे मैं कह दूं आपसे five hundred rupees is a huge amount, five hundred rupees is a huge amount. तो जो फाइव हंड्रेड रुपीज है वो एक बहुत बड़ा अमाउंट है। तो ये एक अमाउंट को दर्शा रहा है, ना कि यहां पे प्लूरल फॉर्म आएगी। अगर मैं आपसे ये कहूं five hundred rupees are given to the shopkeeper, तो यहां पर पांच फाइव हंड्रेड रुपीज, पांच सौ रुपये दिए गए हैं। यहां पर पांच सौ रुपये दिए गए हैं तो यहां पर अंतर है, five hundred rupees are given to the shopkeeper, यहां पर सेंटेंस ये अलग है। ऐसे ही दूसरा मैं ये कहता हूं five hundred rupees is the name of my book, इसका मतलब है इस बुक का नाम है। तो क्लियर हो गया। तो इसलिए यहां पर is a long distance are नहीं आएगा यहां पर। नेक्स्ट देखिए, thousands of students has passed. मेरे बच्चों यहां पर एक बात देखना, ये थाउजेंड्स है और यह भी स्टूडेंट्स है। जब भी कभी भी न्यूमेरल एडजेक्ट, न्यूमेरल नाउन्स, जब भी कभी भी numeral nouns hundred, thousand, millions, billions, trillions, dozens, score, अगर ऐसे आते हैं, अगर इस तरीके से यूज किया जाए, जैसे मैंने आपसे कहा डजन ऑफ पेन, तो देखिए यहां पर गलत है। जब भी कभी भी न्यूमेरल न्यूमेरल नाउन्स के बाद, न्यूमेरल noun के बाद अगर कोई ऑफ प्रेपोजिशन आया है, क्या आया है, प्रेपोजिशन आया है, और यहां पर न्यूमेरल एडजेक्टिव है, न्यूमेरल noun है, सॉरी न्यूमेरल noun है, तो आप लोग क्या करेंगे, ये न्यूमेरल जो noun है वो हमारा क्या काम करेगा, ये भी प्लूरल बनेगा और ये भी प्लूरल बनेगा। Dozens of pens, dozens of bananas, dozens of pencils, बात क्लियर है। तो यहां पर अब मैंने कहा hundreds of people, hundreds of people, thousand of thousands आ जाएगा, thousands of students, thousands of girls, है ना, मिलियंस ऑफ पीपल। तो यहां पर ये सारी चीजें हमेशा ऐसे प्लूरल में आएंगी, तो दोनों ही प्लूरल फॉर्म में होंगी। जब भी कभी भी न्यूमेरल noun के बाद अगर ऑफ लगा हुआ है और उसके बाद कोई noun है, तो ये दोनों ही प्लूरल फॉर्म में आएंगी और अपने बाद हमेशा प्लूरल वर्ब लेंगी, हमेशा प्लूरल वर्ब लेंगी। बात क्लियर है? तो इसलिए ये कॉन्सेप्ट अच्छा है, ये एग्जाम्पल्स अच्छा दे रखा है, आप लोग इसको समझने की कोशिश करिए। तो इसलिए आप लोगों को मैंने इस एग्जाम्पल्स के माध्यम से, इन एग्जाम्पल्स के माध्यम से आपको बहुत सारे डाउट्स क्लियर करे हैं। जरा देखते हैं, थोड़ा सा और देखते हैं।
अगर मैं आपसे ये कहूं कि देखिए, अगर मैं आपसे कहूं वन रुपी, यहां पर समझना इसको, वन रुपी, तो ये ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अगर मैं आपसे कहता हूं टेन रुपीज, अब यहां पर रुपी आएगा या रुपीज आएगा? यहां पर रुपीज आएगा, टेन रुपीज। बात क्लियर है? अगर मैं आपसे यह कहता हूं वन हंड्रेड, ठीक है, वन हंड्रेड ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। लेकिन अगर मैं यहां पर यह कहूं टू हंड्रेड, तो आप लोग सोच रहे होंगे कि टू हंड्रेड आ जाएगा, ये गलत है। यहां पर क्या रहेगा? टू हंड्रेड ही रहेगा, टू हंड्रेड। यहां पर कभी हंड्रेड्स नहीं होगा, टू थाउजेंड्स नहीं होगा, टू थाउजेंड होगा। टेन मिलियन नहीं होगा, टेन मिलियन होगा। बात क्लियर है? ऐसे ही टेन डजन्स नहीं होगा, टेन डजन होगा। तो यहां पर चाहे सिंगुलर लिखा हो, वन लिखा हो, टू लिखा हो, थ्री लिखा हो, फाइव लिखा हो, टेन लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, ये न्यूमेरल noun जो होते हैं हमेशा सिंगुलर रेफर करते हैं किसी एडजेक्टिव के साथ। बात क्लियर है? अब थोड़ा सा आगे देखिए, अगर मैं आपसे ये कहूं फाइव रुपी, अब यहां पर रुपीज आएगा, क्या आएगा? फाइव रुपीज। अगर मैं इसके आगे लिख देता हूं फाइव रुपीज नोट, तो मैं वही चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अब मेरे बच्चों यहां पर क्या आया? नोट आया। क्या आया? नोट। यहां पर यह noun था, यहां पर भी ये noun था, और यहां पर अब क्या बन गया? यहां पर मेरा ये noun है और ये मेरा एडजेक्टिव बन गया, और ये मेरा एडजेक्टिव है, ये भी मेरा एडजेक्टिव है, ये भी मेरा एडजेक्टिव है। तो अब क्या करेंगे, ये noun है और एडजेक्टिव है, कभी भी प्लूरल नहीं आएगा, कभी भी प्लूरल नहीं आएगा। अब ये बताइए फाइव रुपी नोट है, अब नोट क्या है? एक कॉमन noun है जो सिंगुलर है, और मैंने आपको बताया था कि सिंगुलर कभी भी बिना आर्टिकल के नहीं आएगा। तो यहां पर सेंटेंस कैसे बनेगा? अ फाइव रुपी नोट। ऐसे ही मैंने आपसे कहा टेन टेन रुपीज, तो देखो बच्चों यहां पर ये टेन एडजेक्टिव है और यहां पर ये noun है। अगर मैं आपसे ये कहूं टेन rupees note, ten rupees note. अब एक noun बन गया, ये एडजेक्टिव बनेगा और एडजेक्टिव का भी प्लूरल फॉर्म में नहीं होता, ये खुद एडजेक्टिव है। अब मेरी बात जो ये बताइए, जब यहां पर मैंने नोट कर दिया और मैंने यहां पर लिख दिया फाइव, फाइव लिख दिया, अब यहां पर फाइव आया, नोट मेरा कॉमन noun है और यहां पर ये एडजेक्टिव है, तो ये नोट किसके लिए आ रहा है, फाइव के लिए आ रहा है, तो यहां पर नोट्स हो जाएगा। यहां पर आ नोट था, यहां पर फाइव नोट, दस दस रुपए के पांच नोट हैं, दस दस रुपए के फाइव नोट्स हैं। तो बात समझ में आ गई, यहां पर फाइव टेन रुपी नोट्स आ जाएगा। बात क्लियर है? जरा एक और देखिए, अगर मैं आपसे यह कहूं वन स्टार, बात क्लियर है, वन स्टार। अगर मैं तुमसे कहूं टू स्टार, तो टू स्टार्स हो जाएगा। क्लियर है? अगर मैं आपसे यह कहता हूं टेन स्टार्स, क्लियर है? अगर मैं आपसे यह कहूं कि टेन स्टार्स के बाद अब मैं लगाता हूं होटल, क्या लगाया? होटल। तो मैंने कहा आपसे five star hotel, five star hotel. तो देखिए मेरा यहां पर यह अभी तक noun था, क्या था यहां? ये noun था, यहां पर भी एक noun था। अब यहां पर ये होटल noun है और ये एडजेक्टिव है, और एडजेक्टिव कभी प्लूरल फॉर्म में नहीं आता। यहां पर फाइव भी एडजेक्टिव है। अब होटल कितने हैं? फाइव स्टार होटल एक है, क्योंकि होटल लिखा हुआ है, तो ये होटल के लिए यहां पर आर्टिकल आ आएगा। अगर मैं आपसे ये कहूं टेन फाइव स्टार होटल, तो देखिए यहां पर क्या है, ये मेरा noun हुआ, ये मेरा एडजेक्टिव है, ये भी मेरा एडजेक्टिव है और ये भी मेरा एडजेक्टिव है। तो यहां पर क्या हुआ, noun के बाद सारे एडजेक्टिव आए, ये स्टार होगा, स्टार्स नहीं होगा, फाइव। अब क्या है, दस, टेन फाइव स्टार होटल है, तो क्या हुआ, टेन एक नंबर है और ये प्लूरल रेफर कर रहा है, तो इसके साथ होटल्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा? होटल्स आ जाएगा। टेन फाइव स्टार होटल्स। और आपको गलती कहां दे रखी होगी, टेन फाइव स्टार्स होटल दे रखा होगा, गलती वहीं पर होगी, तो आप लोगों को यहां पर ध्यान देना है। बात क्लियर है? तो ऐसे मैंने आपको समझा दिया, आप लोगों को ये चीजें समझ में आनी चाहिए, जिसके एग्जाम्पल, एक दो एग्जाम्पल दे देता हूं इसका, जिससे आपको समझ में आ जाएगा। अगर मैं आपसे ये कहूं My father and I stayed in 5 stars hotel. ये सेंटेंस मैंने आपको दे दिया। अब इस सेंटेंस में आप देखो मेरे बच्चों गलती कहां है। मेरे पापा और मैं रुके थे 5 स्टार होटल में। तो देखिए मेरे बच्चों, यहां पर होटल एक noun है और noun से पहले यहां पर ये स्टार्स दे रखा है जो कभी भी प्लूरल फॉर्म में नहीं आएगा। और 5 स्टार होटल है तो होटल ये सिंगुलर आया है और सिंगुलर noun के साथ हमेशा आर्टिकल आता है। ध्यान रखना, सिंगुलर काउंटेबल noun बिना आर्टिकल के कभी लिखा नहीं जाएगा। Remember one thing, singular countable noun बिना आर्टिकल के कभी नहीं लिखा जाएगा, कोई ना कोई आर्टिकल अवश्य आएगा। बात क्लियर है? तो यहां पर मैंने इस एग्जांपल को देकर बता दिया। अब देखिए, अगर मैं आपसे यह कहूं my elder brother gave me 5 10,000 rupees notes, ये लिख दिया मैंने। अब क्या किया, वही वाली कंडीशन आपको अपनानी है। तो यहां पर देखिए, नोट्स एक प्लूरल फॉर्म है जो noun है, noun से पहले रुपीस लिखा हुआ है जो सिंगुलर में आएगा क्योंकि ये एडजेक्टिव बनेगा। अगर यहां पे थाउजेंड्स होता वो भी गलत था। तो यहां पर 10,000 रुपीज नोट कितने हैं, 5। 5 के, ये 5 किसके लिए आया है, ये इसके लिए आया है। बात क्लियर है? एक सेंटेंस और देखिए जो मैंने एग्जांपल बताया था। अगर मैं आपसे ये कहूं 10 students are the name of my institute, 10 students are the name of my institute. अब आप यहां पे देखिए, ये 10 स्टूडेंट्स है जो प्लूरल है, क्या है, प्लूरल है। अब यहां पर प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल आनी चाहिए, बिल्कुल सही है। तो सेंटेंस को जरा पूरा पढ़कर देखिए, 10 students are the name of my institute. अब ये किसी इंस्टीट्यूट का नाम है और किसी इंस्टीट्यूट का नाम तो कुछ भी हो सकता है, तो प्लूरल तो कभी होगा नहीं। तो इसलिए इस, जो ये आया है 10 स्टूडेंट्स, ये नाम को डिनोट कर रहा है। किसको डिनोट कर रहा है, एक नाम को डिनोट कर रहा है, इसलिए इसे सिंगुलर माना जाएगा, यहां पर इज आएगा।
बात क्लियर है? तो याद रखना, किसी भी सेंटेंस के माध्यम से हम ये पता लगा सकते हैं। ऐसा नहीं कि अगर मैंने आपको टेन स्टूडेंट्स कहा तो प्लूरल है, नो डाउट, लेकिन इसको वर्ब डिसाइड तभी करेंगे जब पूरा सेंटेंस कंप्लीट करेंगे। जब तक पूरा सेंटेंस कंप्लीट नहीं होगा तब तक हम सब्जेक्ट और वर्ब को डिसाइड नहीं कर सकते कि इसके साथ क्या आएगा। तो बात समझ में आ गई? तो मैंने इनको बहुत सारी चीज को noun एंड नंबर को खत्म कर दिया है। ये लास्ट पार्ट था noun एंड नंबर्स का। आपको आशा करता हूं कि सारी चीजें अच्छी तरह से क्लियर होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए एंड लाइक करिए। Thank you, have a nice day.